सच साहस सरोकार।
नमस्कार, Prime TV में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम शख्सियत, जिसमें हम आपको देश और प्रदेश की कई बड़ी हस्तियों से मिलवाते हैं जो कि प्रेरणादायक भी होते हैं और राजनीति और बाकी क्षेत्रों से जुड़ी भी होती हैं, जो कि जनता को एक अच्छा संदेश भी देती हैं। इसी कड़ी में हम आज आपके साथ लेकर आए हैं कांग्रेस के एक कद्दावर और काफी राजनीति में एक्सपीरियंस्ड नेता प्रमोद तिवारी जी को, जो कि आज हमारे साथ जुड़ेंगे, अपने जीवन के कुछ अनसुने किस्से बताएंगे और साथ ही साथ हमारे साथ अपने जीवन में जो उन्होंने राजनीति में इतनी बड़ी उपलब्धि हासिल की है उसके पीछे की वजह भी बताएंगे। तो काफी सवाल हम करने वाले हैं, उनके जीवन से जुड़े कुछ अनसुने अनसुने किस्से जानने वाले हैं। बहुत बहुत स्वागत है आपका प्रमोद तिवारी जी हमारे इस खास कार्यक्रम में।
धन्यवाद धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।
तो इस कार्यक्रम के जरिए हम आपके जीवन के कुछ ऐसे किस्से जो कि जनता नहीं जानती है वो उन तक हम पहुंचाने वाले हैं। तो सबसे पहले हम आपके राजनीतिक करियर की शुरुआत से शुरुआत करेंगे कि कैसे शुरुआत हुई।
देखिए, मैं राजनीति का मेरे परिवार में मेरे पिता बहुत ही कांग्रेस के एक मजबूत कद्दावर नेता थे। प्रतापगढ़ में फिरोज गांधी साहब के साथ सहपाठी थे, पढ़ते थे। तो मैंने अपने घर में राजनीतिक वातावरण बचपन से ही देखा। पर पिता का निधन तभी हो गया जब मैं 11 साल का था, तो एक लंबा अंतराल आया। फिर मैं हाईकोर्ट चला गया, प्रैक्टिस करने लगा। उस दौरान 77 और 80 के बीच में संजय गांधी और कांग्रेस के बहुत से नेताओं पे बहुत से फर्जी मुकदमे चले। तब उत्तर प्रदेश अविभाजित था। मुझे तब सीबीआई कोर्ट देहरादून में होती थी, एक स्पेशल कोर्ट गठित हुई थी। तो मेरे सीनियर बहुत ही वरिष्ठ थे, सबसे बड़े वकील थे नॉर्दर्न इंडिया के, पीसी चतुर्वेदी साहब, वो जा नहीं सकते थे। तो उन्होंने कहा कि बहस में हम आ जाएंगे या आ जाएंगे, वैसे आपके साथ प्रमोद जी जाएंगे। मैं संजय जी के साथ चार पांच पेशियों में गया। एक दिन लौट रहे थे, उनकी गाड़ी पंचर हो गई, मेटाडोर रखते थे वो। तो उस दौरान हमसे बोले कि मैं बहुत प्रभावित हूँ, अंग्रेजी में पूछो, why don't you join politics, राजनीति में क्यों नहीं आते? तो मैं साहब मेरी वकालत बहुत अच्छी चल रही है और मैं नहीं आना चाहता। तो उन्होंने सोच लो, प्रतापगढ़ के बारे में कल मैं बात कर रहा था इंदिरा जी से, और राजा दिनेश सिंह वहां से सांसद थे, वो जनता पार्टी में चले गए। हमें पार्लियामेंट लड़ाना है, तो तुम 15-20 दिन, एक महीने, डेढ़ महीने के अंदर सोच के बता दो। तब तक वो खत्म हो चुका था, बीजेपी ये जनता पार्टी का प्रयोग असफल हो चुका था।
फिर उन्होंने पूछा, अगली तारीख पे मैंने उन्हें मना कर दिया, खत्म हो गया। कांग्रेस पावर में आ गई, केस उस सब ऐसी था, एक झूठा केस था। पर हाँ, इस बीच में फिर असेंबली के चुनाव हुए तो डॉक्टर रामलाल मुख्यमंत्री हिमाचल ऑब्जर्वर होकर आए। उनका एक दिन फोन आया मेरे घर कि संजय जी कह रहे हैं कि आप ये चुनाव लड़ लीजिए।
जी।
तो मैंने कहा मैं बात कर लूंगा उनसे। तो मैंने उनसे बात की तो कहने ये इसमें क्या दिक्कत है, कर लो। तो हमने भी सोचा छोटा सा क्षेत्र होता है विधानसभा, वकालत के साथ कर लूँगा। तो मैंने कहा मेरी शिकायत हो सकती है कि मैं उतना समय नहीं दे पा रहा हूँ, तो उनका करो,
आप वकालत नहीं छोड़ना चाहते थे?
नहीं छोड़ना चाहिए। तो जब तक मंत्री नहीं बना मैं लगातार वकालत करता रहा, और फिर उन्होंने मंत्री बना दिया congress पार्टी ने। तब से मेरा सिलसिला चलता रहा। congress पार्टी की नीति, सिद्धांत, आदर्श, मैं आज भी मानता हूं कि भारत का भला इसी में है कि congress पार्टी की नीतियों पे ही चल के, नेहरू, गांधी, राजीव की नीतियों पे ही चल के देश का भला हो सकता है। इंदिरा जी के
जी, तो जिस तरह से परिवर्तन हुआ है इतने सालों की राजनीति, राजनीति में काफी कुछ बदलाव हुआ है, तो क्या आपको ये बदलाव सही लगते हैं? क्योंकि आपने तो कहा कि कांग्रेस की नीति काफी सही है, लेकिन समय के साथ चीजें बदलती है, राजनीति में भी बहुत कुछ बदला है।
तीन बहुत खतरनाक जहर राजनीति में आए। पैसा, मेरा पहला चुनाव पचास साठ हजार में हो गया था,
जी।
पार्टी ने दिया था तीस चालीस हजार और बाकी लोगों ने गाड़ियां वाड़ियां दे दी थी। अब चुनाव बहुत महंगा हो गया, उससे कई सैकड़ों गुना महंगा हो गया,
जी।
और अब लोग राजनीति में पैसा कमाने आ रहे हैं। मैं सबके लिए नहीं कहता, पर एक बड़ा तबका सिर्फ पैसे कमाने के लिए आ रहा है, और इसके लिए जिम्मेदार अगर कोई है तो जो क्षेत्रीय दल है, ये लोग जिम्मेदार है। दूसरा, जातिवाद था ही नहीं इतना, थोड़ा बहुत था। अब जातिवाद सुप्रीम हो गया है, सबसे ऊपर पहुंच गया है आपके चुनाव में मुद्दा। विकास एक तरफ, तरक्की एक तरफ, आपका घोषणा पत्र एक तरफ, जात बिरादरी, ये कैंसर है समाज के लिए। और तीसरा, ये जो बाहुबलियों का प्रवेश हो रहा है, क्रिमिनलाइजेशन, ये तीनों ऐसी चीजें हैं जो इस देश के लोकतंत्र के लिए घातक है। एक ऐसे कैंसर की तरह है जो लोकतंत्र को खत्म कर देंगे। क्या आप कोई गरीब आदमी जिसको पार्टी का सपोर्ट ना हो और पैसा ना हो, क्या चुनाव लड़ने के लिए सोच सकता है?
जी।
हम नहीं कहते कि पूरे देश में एक दो उदाहरण नहीं होंगे, लेकिन तब सामान्य था, अब एक्सेप्शन है।
और शिक्षा जरूरी है।
जी।
राजनीति में जो आए, मैं फिर कह दूंगा, स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों की का आशीर्वाद अब हमारे पास नहीं है, वो चली गई जनरेशन। अब मैं देखता हूं गैर शिक्षित लोग जो राजनीति में मेंबर पार्लियामेंट बन जाते हैं, एमएलए बन जाते हैं, मिनिस्टर बन जाते हैं, उन्होंने बंटाधार कर दिया है इस देश का और उत्तर प्रदेश का। शैक्षिक योग्यता मैं कंपलसरी तो नहीं कहता, लेकिन उससे तरजीह मिलनी चाहिए।
जी।
और शायद इलेक्शन कमीशन का यही दृष्टिकोण है। तो अब वो आपराधिक इतिहास और शैक्षिक योग्यता और आपकी पारिवारिक पृष्ठभूमि, धन संपदा के मामले में मानने लगे है, पर लागू नहीं हो रही।
जी। आपने 9 बार विधानसभा के चुनाव जीते हैं और एक बार राज्यसभा, तो किस तरह से देखते हैं? आपको गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में भी जगह मिली है, आपको इतना बड़ा सम्मान मिला है, आपने इतना बड़ा स्थान हासिल किया, तो जो आपका पहला चुनाव था वो काफी डिफिकल्ट भी रहा होगा, सभी के लिए रहता है, और जिस तरह से आपको प्रेरित किया गया, आप अपनी वकालत भी नहीं छोड़ना चाहते थे, तो आपको उम्मीद थी कि आप इतनी आसानी से पहला चुनाव ये वाला जीत पाएंगे?
मैंने जो पहला चुनाव लड़ा, नामांकन के एक दिन पहले ही मुझे टिकट दिया गया और मैंने साधन भी बताया, बहुत कम लगाए थे।
जी।
मेरे सामने भी जो लगा था, जो थे लोग बहुत पैसे वाले थे, पर मैं डोर टू डोर गया। अब शायद उस समय क्या था, मैं तो इसके लिए अगर किसी को श्रेय देता हूं तो अपने क्षेत्र रामपुर खास की महान जनता को देता हूं, जिसने मेरे जैसे साधन विहीन, कोई मेरा उतना वो नहीं था, पिता के निधन और उसके बीच में बड़ा लंबा गैप था, मेरा कोई बहुत बड़ा परिचय भी नहीं था, लेकिन लोगों ने चुना।
जी।
तो मैं तो इसका सारा श्रेय अगर नौ चुनाव जीता हूं तो अगर किसी को देता हूं तो रामपुर खास की महान जनता को और अपनी पार्टी को, जिसने अपना विश्वास बनाए रखा, पांच बार मुझे लीडर बनाया, पार्टी का हाउस में आज वर्किंग कमेटी में रखा है, तो मैं इसको पार्टी का श्रेय देता हूं। पर अगर किसी को सबसे ज़्यादा श्रेय है, सल्यूट करता हूं रामपुर खास की महान जनता को। उसने मंदिर मुद्दा देखा, मंडल मुद्दा देखा, इस बार खुला नग्न तांडव देखा भाजपा का, परंतु उसने अपना विश्वास, आस्था मेरे और मेरे परिवार पे बनाए रखी। एक रिकॉर्ड है, नौ बार पे ना जाए, दस बार पे ना जाए राज्यसभा, बारह बार लगातार एक असेंबली एक सिंबल पर अनवरत रूप से एक ही परिवार को चुने, ऐसा हिंदुस्तान में कोई दूसरा रामपुर खास नहीं है। रामपुर खास महान है।
जी, आपके समय पे मुख्य मुद्दे क्या थे जिनको आपने आधार बनाया राजनीति में, जनता की समस्या को दूर करने की पूरी कोशिश की, उस वक्त के मुद्दे भी जानना चाहेंगे।
पिछड़ेपन को दूर करना सबसे बड़ा मुद्दा था। शिक्षा, आप ताजुब करेंगे, अस्सी नब्बे फीसदी स्कूलों के भवन नहीं थे प्राइमरी के, बारिश होती तो बच्चे भाग जाते थे, पुल नहीं थे, लोग पार नहीं कर पाते थे, नाव या फिर रात भर रुकते थे, सुबह कोई नाव आई तो गए।
जी। जी।
चलने के लिए सड़क नहीं थी, पीने के लिए पानी नहीं था, अस्पताल वगैरह तो भूल जाइए, एक आध ब्लॉक में कहीं हो उसमें डॉक्टर नहीं, कंपाउंडर के सहारे चलते थे।
जी।
आग वाग जब लगती थी तो बुलाना पड़ता था जिले से और बल्कि पड़ोसी जिलों से। ये सब बदला मैंने।
जी।
एम्प्लॉयमेंट कांग्रेस के ज़माने में हुआ, पर गैर कांग्रेसी सरकारों ने जो एम्प्लॉयमेंट था ख़त्म किया। एक हमारे जैसे प्रतापगढ़ में ऑटो ट्रैक्टर लिमिटेड फैक्ट्री थी, बंद हुआ, उद्योग केंद्र खुले जिसमें छोटे छोटे उद्योग थे, बंद हुए। तो जो मौजूदा सरकार है, मेरा सबसे बड़ा इल्ज़ाम इस सरकार पे ही है, जो आप पूंजीपतियों के हाथ में देश को सौंप रहे हैं, तो पूंजीपति के लिए पैसा पहले है, देश बाद में है। और जो हम अंडरटेकिंग, सार्वजनिक क्षेत्र या औद्योगिकरण कर रहे थे कांग्रेस पार्टी, उसमें देश पहले था, देशवासी पहले थे।
जी। आपने अपना सबसे ज्यादा समय राजनीति में दिया है, आप सबसे पुराने नेता भी है कांग्रेस के, क्योंकि आज के समय में देखा जाता है कि लोग बागी होकर दूसरी पार्टियाँ ज्वाइन कर लेते हैं, लेकिन आपने कांग्रेस का साथ नहीं छोड़ा। आपके पिता, फिर आप, फिर आपकी बेटी, तो पूरा परिवार निष्ठा के साथ लगा हुआ है जनता की सेवा में। तो आपको क्या लगता है कि आज के समय में जो मुद्दे हैं, लोग राजनीति में सब बदल लेते हैं, पार्टी बदल लेते हैं, क्या निष्ठा के साथ रहना, पार्टी किसी भी मुकाम पे हो उसका साथ देना, ये कितना जरूरी होता है एक नेता के लिए?
देखिए, मैंने कहा था तीन कैंसर तीन जहर, वो मजबूर कर रहे हैं लोगों को पार्टी बदलने के लिए।
जी। जी।
एक पैसा कमाने की ललक, कहां से नंबर दो का पैसा कितना आ जाए।
जी।
दूसरा जाति, दूसरी पार्टी में जाति समीकरण ठीक है, चलो उसके जाति समीकरण से जीत के पहुंच जाओ।
जी। लेकिन जिस तरह से कांग्रेस का 50 साल का कार्यकाल रहा है और आज के 7 साल के कार्यकाल, दोनों में कंपैरिजन किया जाता है, तो कितना अंतर है दोनों में?
देखिए, एक कंपैरिजन जरूर किया कीजिए। सन चौरासी में पार्लियामेंट में दो एमपी थे बीजेपी के,
हम्म।
आज दो बार से उनका पूर्ण बहुमत की सरकार है, तो दो असेंबली में आज हमारे बैठे हुए हैं, कल हमारी पूर्ण बहुमत की सरकार होगी उत्तर प्रदेश में। ये जनता है। मैं कहना चाहता हूं भारतीय जनता पार्टी हर मोर्चे पे असफल है, लोग बर्बाद और तबाह हो चुके हैं, पर वही जाति धर्म का नाम लेकर जो पोलराइजेशन हुआ वो भाजपा को लेकर दोबारा वापस आया।
जी।
लेकिन आदमी पोलराइजेशन से थक जाएगा, जाति व्यवस्था से थक जाएगा, और आप देखिएगा आने वाला भविष्य कांग्रेस का प्रियंका गांधी के नेतृत्व में होगा। प्रियंका में मैंने वो सब देखा है जो इंदिरा जी में देखा था, तो प्रियंका में वो सारे गुण हैं जो अब उनको माहौल बेहतर मिला था, सरकारें मिली थी, सत्ता मिली थी, नेता मिले थे, संगठन मिले थे।
जी।
प्रियंका के पास ये सब कुछ विरासत में नहीं मिला, वो नए सिरे से बिल्डअप कर रही, लेकिन उसमें हिम्मत है।
साहस है और कर कुछ कर गुजरने की एक इच्छा शक्ति है। अब देखिएगा उत्तर प्रदेश में कांग्रेस अपने बूते पर सरकार बनाएगी, समय लग सकता है, हम लोग रहें न रहें, पर आने वाला दिन कांग्रेस का।
कांग्रेस की किस नीति से प्रभावित है? क्या सिर्फ इसी बात की वजह से कि आपका परिवार, आपके पिताजी इस फैमिली से जुड़े थे, क्या इसी वजह से आप जुड़े हुए हैं या फिर कुछ अलग नीति है जिसकी वजह से आप जुड़े हैं, किसी और पार्टी में वो चीज आपको नहीं दिखी?
मैं कंपेयर किए देता हूं। कांग्रेस देश के लिए जीती है, भाजपा पार्टी के लिए जीतती है। हम सब जातियों और धर्म को लेकर चलना चाहते हैं, उसमें कोई नहीं रह जाता हमारे पास, पर हम छोड़ते नहीं अपनी नीति। कांग्रेस पूंजीवादी व्यवस्था में पूंजीपतियों के खिलाफ है, भारतीय जनता पार्टी पूंजीपतियों के पक्ष में। आज देश के चौदह बड़े पूंजीपतियों के हाथ में देश की पचासी परसेंट से ज्यादा कैश चला गया है, धन संपदा चली गई। ये देश के लिए शुभ लक्षण नहीं है। तीसरा आप आइए, भारत क्या है? हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, जनजाति, दलित, अनुसूचित सब है। क्या एक ऐसे भारत की आप कल्पना करती हैं जहां जाति युद्ध हो, धार्मिक युद्ध हो? तो सरकार का काम है रोके इसे। कांग्रेस ने किया, उसकी कीमत चुकाई, हम मानते हैं कि चूंकि हमने रोका धार्मिक उन्माद और सांप्रदायिक तनाव, इसलिए हमने कीमत चुकाई। भाजपा खुद फैला रही उसको, भाजपा खुद उसको आगे बढ़ा रही, तो भाजपा का तो फायदा हो रहा है पर देश का नुकसान हो रहा है। इसलिए कांग्रेस चुनी। कांग्रेस इसलिए चुनी कि कांग्रेस के जमाने में एम्प्लॉयमेंट था, आज एम्प्लॉयमेंट खत्म करने का युग है। कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी का बेसिक डिफरेंस एक है। कांग्रेस के लिए देश हित सर्वोपरि, भाजपा के लिए पार्टी हित सर्वोपरि।
जी, अगर आपके राजनीतिक करियर की बात करी जाए तो सबसे कठिन समय आपके लिए या फिर पार्टी के लिए कौन सा रहा? कौन सा चुनाव सबसे कठिन रहा और कौन सा चुनाव सबसे अच्छा रहा आपके लिए?
91, चूंकि मैं प्रतापगढ़ से चुनाव लड़ रहा था, अयोध्या बगल में था और मुलायम सिंह सरकार को हम लोगों ने समर्थन दिया था, वहाँ गोलियां चली थी, एक नफरत का वातावरण था, तो सबसे कम वोट से साढ़े आठ हजार वोट से मैं जीता था। और उस समय जनता पार्टी भी जिंदा थी, वो भी वोटों का डिवीजन कर रही थी। सबसे अच्छा 96 था, 80 था, 85 था।
जी, अगर बात करें राजनीति और परिवार के बीच तो सामंजस्य बैठाना क्या कभी कठिन हुआ है? हालांकि आपका परिवार तो राजनीति से जुड़ा रहा है तो ऐसा माहौल नहीं हुआ होगा, लेकिन क्या कभी कभी ऐसी परिस्थिति आई है?
हाँ आई। मैंने, मेरे दोनों बच्चे छोटे थे, मोना सात साल की थी, सोना उसी समय एट्टी में पैदा हुई थी, दो ही बच्चे। तो ये हुआ कि अगर मैं पॉलिटिक्स में चला जाऊंगा तो खर्चा कैसे चलेगा। आज का ज़माना नहीं था आप एमएलए बने, एमपी बने और ये पैसे की भरमा होने लगे।
तो उस समय मेरी पत्नी ने कहा मैं जॉब करती हूँ, और पीएचडी करके डीएससी करके उन्होंने मेडिकल कॉलेज में लेक्चर हो गई। तो मैं उधर से मुक्त हुआ, तो परिवार का सहयोग नहीं होता शायद ये निर्णय न ले पाता। तब मैंने फैसला किया कि हाँ राजनीति में आऊँगा। तो मुझे कभी हाथ नहीं फैलाना पड़ा किसी के सामने, किसी से पैसा नहीं मांगना पड़ा। जब मैं मंत्री बन गया तुरंत ही एमएलए होने के बाद, तो मेरे सीनियर पीसी चतुर्वेदी साहब ने कहा जितने तुम्हारे मुकदमे मैं बहस करूंगा, पर उन्होंने कहा था ईमानदारी बनाए रखना। मैं आज तक पालन कर रहा हूँ, कर्तव्य का निर्वहन कर रहा हूँ। चुनाव के खर्चे आते हैं, व्यक्तिगत खर्चे होते हैं, ये होते हैं। आज भी मैं वकालत के जरिए एडवाइजरी अपने ही कोर्ट में अपीयर करता, इतना कमा लेता हूँ कि सर नहीं झुकता मेरा, किसी के सामने हाथ नहीं फैलता।
अगर मौजूदा वक्त की बात करी जाए, अगर कोई परेशान व्यक्ति आपके पास अपनी गुहार लेकर आता है, मदद के लिए हाथ फैलाता है, तो किस तरह मदद करते हैं? कोरोना काल भी सबने देखा, कई बड़े नेता आगे आए, उन्होंने मदद करी, तो आपके बारे में हम जानना चाहेंगे कि आपने किस तरह से जनता की मदद करी है?
जितनी मदद शायद हम लोगों ने की है, मैं दावे से कह सकता हूं बहुत से पैसे वालों ने नहीं की। सात हजार लोग, क्योंकि हमारा गरीब इलाका है, गुजरात में, महाराष्ट्र में, हरियाणा में, पंजाब में नौकरी करते थे।
जी।
और कौन से लोग थे जो डेली रिक्शा चलाते थे, ठेलिया लगाते थे, छोटे मोटे रोजगार करते। जब सब बंद हो गया, भूख की समस्या आई, तो सात हजार लोगों को हम लोगों ने अनाज और वो उन प्रदेशों में उनके घरों पे पहुंचाया। आज भी रामपुर खास में जो मेरा क्षेत्र है, मोना जी का क्षेत्र है, वहां अपने पैसे से आज भी वहां पे हम लोग छिड़काव कराते हैं, जिससे इन्फेक्शन ना आए। कोरोना में करने वाला कम से कम चार छह जिले में इकलौता क्षेत्र था, तो वो मदद की। आज भी सुबह से बैठ जाइए, जो आते हैं यहाँ पे, जो अपनी क्षमता भर करते हैं, क्योंकि हम मानते हैं किसी पूजा इबादत से बड़ा है किसी की जान बचाना, तो पूजा इबादत भी करता हूँ मैं। पर अगर मेरे पास है कुछ या मुझसे दस कदम आगे है मोना, तो हम लोग पूरा खड़े मिलते हैं अपने लोगों के साथ।
जी।
वरना इस आंधी तूफान में चार सौ तीन में दो सीट बची कांग्रेस की, तो यही सब कुछ तो होगा।
जी।
मैं तो मानता हूं आशीर्वाद बाबा घुइसरनाथ का, मैं मानता हूं आशीर्वाद रामपुर खास की जनता का।
जी। जी, जिस तरह से आपकी बेटी, जिन्होंने आपसे ही माना जाता है कि राजनीति के गुण सीखे हैं, आराधना जी, तो कौन-कौन सी ऐसी चीज आपको दिखती है कि उन्होंने आपसे सीखी है, कांग्रेस की नीतियों से वो प्रभावित हैं, जिस तरह से वो काम कर रही हैं उसको किस तरह से देखते हैं, और मेन चीज आपने उनको राजनीति में क्या सिखाई है?
देखिए, राजनीति में मोना जी में सबसे अच्छी बात जो उन्होंने मुझसे ली है, असेंबली में जम के बैठती है ग्यारह बजे से लेके जब तक असेंबली ना खत्म हो जाए।
जी।
ये लोग मुझे कोट करते थे।
जी।
दूसरा, ईमानदारी बरत रखी, और तीसरा, जनहित सुप्रीम है मोना के लिए।
जी।
और she is a good orator, अच्छा पार्लियामेंट्रियन।
जी, तो राजनीति में जाने का उनका फैसला था या आपका?
मेरे ख्याल से दोनों का, परिवार का भी। उनकी ससुराल में मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ उनके ससुर को, बीसी मिश्रा साहब को धन्यवाद देना चाहता हूँ, अंबालिका उनके अंबिका जी के, जिन्होंने खुद सपोर्ट किया फाइनेंशियल और इजाज़त दी।
जी, एक आखिरी सवाल, आप इतने बड़े मुकाम पे पहुंचे, आपने इतना लंबा राजनीतिक सफर देखा है, अगर कोई युवा आपके मुकाम पे पहुंचना चाहे, इतना राजनीति का सफर तय करना चाहे, तो उसको आप कौन सा मंत्र देना चाहेंगे कि वो राजनीति में सफल हो सके और उसको किन चीजों का ध्यान देना पड़ेगा?
देखो, अच्छा बुरा वक्त दोनों आएगा ज़िंदगी में। बुरे वक्त में घबराना नहीं, अच्छे वक्त में अहंकार मत पालना। अगर इन दोनों के बीच सामंजस्य कर गए तो बुरा वक्त भी निकल जाएगा, अच्छा वक्त भी निकल जाएगा।
जी, और जिस तरह से महंगाई है और आप बीजेपी के अगेंस्ट लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं, कांग्रेस कर रही है, लखनऊ से लेकर दिल्ली तक, उस पर क्या कहेंगे?
देखिए, महंगाई ये आई नहीं कहीं से, महंगाई तो भाजपा लाई है।
जी।
आप बताओ मुझे, आप चुनाव के पहले दस रुपए कम करते हो पेट्रोल का दाम, और चुनाव के दौरान जब कच्चे तेल का दाम बढ़ता है हिंदुस्तान में तो उसे आप नहीं बढ़ाते हो। पांच चुनाव के चल रहे हैं, और चुनाव के बाद जब कच्चे तेल का दाम गिरने लगता है तो आप घटाते हो।
रूस यूक्रेन को जिम्मेदार बत-, बताया जा रहा है, अगर आपकी सरकार होती तो आप क्या करते?
देखिए, मैं एक चीज बता दूं आपको, विदेश के मामले में, वैदेशिक नीति के मामले में जो भारत सरकार का निर्णय है, हम उसको पूरा समर्थन देते हैं, क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय मंच पे दो आवाज नहीं निकलनी चाहिए। और मैं मानता हूं कि वहां हर हालत में कत्लेआम रुकना चाहिए, युद्ध विराम होना चाहिए और सकुशल भारतीयों की वापसी होनी चाहिए, क्योंकि मोदी सरकार का सबसे बड़ा फेल्योर वहां से सकुशल भारतीयों को न निकालना या अपनी पीड़ा और कष्ट सह के सैकड़ों किलोमीटर चल के निकलना, और जिसका किराया सत्रह अठारह हजार था वहां से आने का, एयर इंडिया के प्राइवेटाइजेशन की वजह से सौ लाख किराया हो गया, जिससे गरीब और साधारण बच्चे नहीं आ पाए। ये मैं इसे फेल्योर मानता हूं। पर ये देश हित में जो विदेश नीति करेंगे हम सब पूरा समर्थन करेंगे।
अ, सर, ऐसा माना जाता है जैसे कि आपके नाम गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड है, सबसे ज्यादा चुनाव जीतने का रिकॉर्ड, तो कभी आप चुनाव हारे हैं या फिर कोई ऐसी परिस्थिति जिसमें आपको डर लगा कि ये चुनाव आप नहीं जीत पाएंगे?
देखिए, मैंने पहले बताया, आपसे फिर कह दूं, मैं जिंदगी में नौ ही चुनाव लड़ा हूं और नौ के नौ लगातार जीते हैं। ना मैंने क्षेत्र बदला, ना पार्टी बदली, ना सिंबल बदला।
जी।
राज्यसभा का जब मैं लड़ा था, कांग्रेस अल्पमत में थी, पर समाजवादी पार्टी के सहयोग से सोनिया जी के द्वारा हम जीते। मेरे जीवन में एक बड़ी बात है, क्लास मॉनिटर से लेके स्टूडेंट यूनियन तक के जितने चुनाव मैंने लड़े कभी नहीं हारा, सारे चुनाव में जीतता रहा।
जी। जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। और आज के शख्सियत कार्यक्रम में हमने आपको प्रमोद तिवारी जी से मिलवाया, जो कि राजनीति में एक अच्छा खासा सफर जिन्होंने तय किया है। नौ बार विधायक और एक बार राज्यसभा का चुनाव जीते हैं, बारह में से दस बार चुनाव जीता, एक अच्छा खासा प्रदर्शन किया और आज तक कांग्रेस के साथ खड़े हुए हैं पूरी निष्ठा के साथ। फिलहाल आज के इस खास कार्यक्रम में इतना ही। अगले एपिसोड में हम एक और नई शख्सियत के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए देखते रहिए Prime TV.
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।